लूज़न ताम फेडिन फास्ट आजिस वननेकिट लास्ट राट लेक गो अफ पास्ट आज इंडिया में जल्दी ही लॉंच होने वाले हैं और दोनों फोन्स में हाल ही में लॉंच हुए फ्लेक्सिप प्रोसेसर्स लगे हैं फ्लेक्सिप केमरा सेटप मिल जाता है तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में जैसे की मैंने बताया यह दोनों ही वन्प्लस 12 और डिइकू 12 प्रो के ज़्याधा है और बलकियर लगता है OnePlus 12 का weight 220 grams का है और thickness 9.15 mm की है वही IQ 12 Pro का weight है वो 205 grams का है और thickness 8.75 mm की है OnePlus 12 में 5400 mAh की battery मिल जाती है और 100 Watt का wired charging support मिलता है और 50 Watt का wireless charging support मिल जाता है वही IQ 12 Pro में 5100 mAh की battery मिलती है और 120 Watt का fast wired charging support मिल जाता है और 50 Watt का wireless charging support मिलेगा OnePlus 12 में IP65 water and dust resistance rating मिलती है और iqoo 12 Pro में IP68 Water & Dust Proof Rating मिल जाती है बाकि दोनों फोन्स में RM Blaster और NFC भी मिल जाते हैं OnePlus 12 में 6.82H की 2K OLED डिस्पले मिलती है और 120Hz की refresh rate मिल जागी वहीं iqoo 12 Pro में 6.78H की Samsung की E7 OLED डिस्पले मिल जाती है refresh rate 144Hz की मिल जाती है बाकि हार्डवेर के बात करें तो दोनों में same ही मिल जाता है Snapdragon 8 Gen 3 Processor, LPDDR5 XRAM मिलेगी और UFS 4.0 Storage मिल जाता है यहाँ पे दोनों फोन्स में Game Opening Time देख सकते हैं केमरा की बात करें तो वन प्लस 12 में 50 Megapixel का Sony LYT 808 Optical Sensor मिल जाता है 64 Megapixel का Telephoto Lens मिल जाता है और 48 Megapixel का Ultra Wide Camera मिल जाता है वहीं iqoo 12 में 50 Megapixel का Mean Camera मिलता है जो QIS N6 Functions के साथ आता है और 64 Megapixel का Periscope Telephoto Lens मिल जाता है आप यहाँ पर दोनों के Simple Photos देख सकते हैं इन टम्स ओप Main Camera OnePlus 12 जादा बेटर है इन टम्स ओप Telephoto Lens IQ 12 Pro जादा बेटर है तो यह थी बैसिक कंपेरिजन दोनों फोन्स की डीटेल कंपेरिजन का वीडियो में जल्दी ही अपलोड करने वाला हूँ तो दोस्तों मिलते हैं अगले टेश्टेक अपडेट के साथ तक तक थेक्ष वोचिंग, have a great day and keep smiling मुझे जो और इहां दो जो हो वीाँğ